हल्की ठंड की शुरुआत से ही मार्केट में सिंघाड़ा आना शुरू हो जाता है। सिंघाड़े को पानी फल भी कहा जाता है और इसको इंग्लिश में water chestnut कहते हैं। कुछ लोग इसे कच्चा तो वही, कुछ लोग इसे उबालकर खाना पसंद करते हैं। आपको बता दें कि अगर आप सिंघाड़े से होने वाले स्वास्थ्य लाभ के बारे में जान लेते हैं तो आप खुद को इसे खाने से नहीं रोक पाएंगे। रोजाना 100 से 150 ग्राम सिंघाड़ा सुबह नाश्ते के समय या शाम को खाना हेल्थ के लिए अच्छा माना जाता है। सिंघाड़े का उत्पादन मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल में किया जाता है। सिंघाड़े में vitamin B six, vitamin C, vitamin E, manganese, potassium, protein, thiamine और कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत जरूरी है। तो आइए जानते हैं सिंघाड़ा खाने के 10 फायदे। नंबर 1, सिंघाड़ा कार्बोहाइड्रेट से भरपूर होता है जो शरीर को तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। विशेषकर व्रत या उपवास के दौरान इसे खाने से शरीर में ऊर्जा बनी रहती है। नंबर 2, सिंघाड़े में कैलोरी कम और फाइबर अधिक होता है जो भूख को नियंत्रित करता है, जिससे वजन घटने में मदद मिलती है। नंबर 3, सिंघाड़े में सोडियम कम और पोटेशियम की अच्छी मात्रा होता है जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर हृदय रोगों के जोखिम को कम करता है। नंबर 4, सिंघाड़े में फाइबर की अच्छी मात्रा होती है जो पाचन तंत्र को बेहतर बनाती है और पेट संबंधित समस्याएं जैसे कि कब्ज, एसिडिटी और अपच से राहत दिलाती है। नंबर 5, सिंघाड़े में विटामिन ई और बी कॉम्प्लेक्स होता है जो त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाए रखता है। इसके अलावा विटामिन ई त्वचा को फ्री रेडिकल्स से बचाता है जिससे उम्र बढ़ने के लक्षण कम दिखाई देते हैं। नंबर 6, सिंघाड़े में विटामिन बी और एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो बालों को मजबूत और घने बनाते हैं, साथ ही बालों का झड़ना कम करते हैं। नंबर 7, सिंघाड़े के सेवन से यूरिनरी इंफेक्शन और पथरी में राहत मिलती है। यह किडनी की सेहत को भी बेहतर बनाता है और पेशाब में जलन जैसी समस्याओं से निजात दिलाता है। नंबर 8, सिंघाड़े में कैल्शियम और फास्फोरस होता है जो हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, जिससे ऑस्टियोपोरोसिस जैसी हड्डियों की बीमारियों का खतरा कम होता है। नंबर 9, सिंघाड़े में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर को मुक्त कणों से बचाते हैं, जिससे कोशिकाओं का नुकसान नहीं होता और कैंसर जैसी बीमारियों का खतरा कम होता है। नंबर 10, सिंघाड़े में आयोडीन का अच्छा स्रोत होता है जो थायराइड ग्रंथि के उचित कार्य के लिए आवश्यक है। इसीलिए थायराइड की समस्याओं में इसका सेवन लाभकारी माना जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।